इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद Swati Maliwal से बदसलूकी के मुद्दे पर aam aadmi party लगातार सवालों के घेरे में।
और आज लखनऊ में अखिलेश यादव के साथ साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब केजरीवाल से Swati Maliwal के मुद्दे पर सवाल किया गया तो वो सवालों से बचते हुए नजर आए।
इस बीच केजरीवाल ने माइक अखिलेश यादव की तरफ कर दिया, जिसके बाद अखिलेश यादव ने कहा कि देश में इससे बड़े और भी ज्यादा मुद्दे हैं।
हालांकि बाद में संजय सिंह ने Swati Maliwal के मुद्दे पर बीजेपी पर राजनीति करने का आरोप भी लगा दिया।
आपको बता दें कि 13 मई को दिल्ली के सीएम हाउस में Swati Maliwal के साथ सीएम के पीए bibhav kumar ने बदसलूकी की थी और अगले दिन खुद संजय सिंह ने यह बात स्वीकार भी की थी।
और स्वीकार करते हुए विभव पर कार्रवाई की बात भी कही गई थी, लेकिन उसके बाद से अब तक कुछ भी होता हुआ इसमें नहीं नजर आ रहा है। Swati Maliwal भी अब कहां हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। लेकिन जब केजरीवाल से तमाम सवाल जवाब किए गए तो वो मीडिया से बचते हुए नजर आए।
अरविंद जी, Swati Maliwal के मामले में अभी तक आप कुछ बोले नहीं है। आपकी ओर से आपके साथ में Swati Maliwal के मामले में अभी तक आपने कुछ कहा नहीं।
अरे उससे ज़्यादा ज़रूरी और चीज़ें भी हैं, कागज़ हम निकाल लिए हैं।
Swati Maliwal के मामले में अरविंद जी क्या कहेंगे?
aam aadmi party हमारा परिवार है। पार्टी ने अपना रुख साफ कर दिया है और मैं चाहता हूं जितने विषय मैंने आपसे आपके सामने रखे हैं, देश के प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी को जवाब देना चाहिए। Swati Maliwal के मामले में जवाब देना, जब वो पहलवान बेटियों के लिए जंतर मंतर पे न्याय मांगने गई थी Swati Maliwal जी, उस समय घसीट घसीट के मरवाया पुलिस वालों से। तो इसलिए इसको, इस पे राजनीतिक खेल ना खेलें, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं।
और इस बीच बड़ी खबर आपको बता दें, aam aadmi party के नेता संजय सिंह भले ही bibhav kumar पर कार्रवाई करने की बात कर रहे हैं, लेकिन सच कुछ और है।
विभव सिंह लगातार केजरीवाल और संजय सिंह के साथ नजर आ रहे हैं। लखनऊ में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस के समय भी bibhav kumar उनके साथ थे।
aam aadmi party के कार्यकर्ता उन्हें घेरे हुए थे और मीडिया को उनसे बात करने से रोका जा रहा था।
इस वक्त हम समाजवादी पार्टी कार्यालय में मौजूद हैं। मुख्यमंत्री Arvind kejriwal ने अभी-अभी अखिलेश यादव के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस ली है, लेकिन चौंका देने वाली खबर यह है कि bibhav kumar, जो कि प्राइवेट सेक्रेटरी हैं मुख्यमंत्री Arvind kejriwal के, वो इस वक्त गाड़ी में मौजूद है। वो उनके साथ बाकायदा समाजवादी पार्टी कार्यालय तक आए। विभव की हम तस्वीरें आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, बट जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं उन्होंने गाड़ी को घेर रखा है, किसी भी मीडिया कर्मी को पास जाने नहीं दे रहे। हमने विभव से सवाल लेने की भी कोशिश की, बट किसी को भी जाने का मौका नहीं मिल रहा है। हमने सबसे पहले देखा कि विभव गाड़ी में बाकायदा मौजूद है। मुख्यमंत्री के साथ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस जब मुख्यमंत्री करने आए तो bibhav kumar समाजवादी पार्टी कार्यालय तक आए। आ, भाई साहब, आप लोग बात क्यों नहीं करने दे रहे विभव से?
This is our internal issue. We will sort it out.
नहीं, लेकिन अगर, अगर कुछ छुपाने को नहीं तो बात करने दीजिए, उसको अपना पक्ष रखने दीजिए।
There is nothing, there is nothing to hide.
हाँ?
There is nothing to hide.
तो why aren't you Us to speak to him.
Right, right time he will speak.
Okay, okay. So, कह रहे हैं कि हमारे पार्टी का अंदरूनी मामला है, जब समय आएगा तो हम बात करेंगे। पर दिक्कत यह है कि bibhav kumar वहां देखिए, ये देखिए कैमरामैन को हम कहेंगे एक बार दिखाएं, बिभव वहां पे बैठे हुए हैं, बिभव हमारे सवाल सुन भी रहे हैं पर जवाब नहीं दे रहे हैं।
कोई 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 नहीं रोक रहा है, कोई नहीं रोक रहा है। ये हताशा है, कहीं नहीं जाने दे।
हाँ, आप लोग कहाँ जाने दे रहे हैं?
अभी प्रेस वार्ता हो गई, उसमें सारी बातें हो गई, सारे सब थे, आप नीचे थे, वहां पर सारी चीजें सांसद जी ने Arvind kejriwal बात हुई, शायद आप आए नहीं थे, नीचे सारी बात हो गई, सब कुछ उन्होंने बता दिया है।
कहाँ कोई सवाल नहीं, जवाब नहीं, लेकिन उन्होंने नहीं बताया, उन्होंने नहीं बताया। हाँ हाँ, बी-, बीजेपी कह रही है डबल स्टैंडर्ड क्यों?
बीजेपी हार रही है इसलिए वो ऐसा कह रही है।
अच्छा खैर चलिए, aam aadmi party कार्यकर्ता हमें गाड़ी के पास जाने नहीं दे रहे हैं।
वैसे भी मोदी जी का एक साल बचा हुआ है, इसके बाद अमित शाह जी बनने वाले हैं।
bibhav kumar गाड़ी में इस वक्त बैठे हैं, आप उन पे पैन कीजिए बिंबाधर, आप उन पे पैन कीजिए।
ये सिर्फ मोदी जी की हताशा है,
bibhav kumar बैठे हुए हैं गाड़ी में, लगातार फोन पे बात कर रहे हैं। Arvind kejriwal के प्राइवेट सेक्रेटरी की हैसियत से bibhav kumar समाजवादी पार्टी कार्यालय में इस वक्त मौजूद है।
हताशा है बस, और कुछ नहीं।
कि नारी शक्ति के साथ समझौता नहीं करेंगे Arvind kejriwal। ठीक है, भ्रष्टाचारी तो है, कट्टर बेईमान है, लेकिन अपनी ही पार्टी की नेत्री के साथ दुर्व्यवहार हो, मारपीट हो, गाली गलौज हो, तो शायद Arvind kejriwal की इंसानियत जागेगी और वो त्वरित कार्रवाई करेंगे अपने पीए bibhav kumar के खिलाफ। लेकिन आज जो सामने आया वो तो बहुत चौंकाने वाला था। आज Arvind kejriwal को कोई मलाल, कोई पछतावा नहीं था कि एक महिला सांसद जो उनकी पार्टी की है, उनके साथ मारपीट होती है, दुर्व्यवहार होता है, कार्रवाई तो दूर की बात है, वो तो पश्चाताप भी नहीं कर रहे, कार्रवाई तो क्या करेंगे। और एक तस्वीर सामने आई है, आपसे साझा करें। ये Arvind kejriwal के साथ bibhav kumar, इन पे तो आरोप लगे हैं। मतलब अच्छा, आरोपी Arvind kejriwal के संरक्षण में साथ में घूम रहा है और वो समाजवादी पार्टी के हेडक्वार्टर में भी दिखाई दिया साथ में। तो ये पूछा जाएगा, ये जो पाप, उसको शीश महल क्या कहें, Arvind kejriwal के गुंडागर्दी करने का घर कहें तो ज्यादा अच्छा है। कभी चीफ सेक्रेटरी पिट जाते हैं मुख्यमंत्री आवास पे दिल्ली में, कभी एक सांसद नेत्री पिटती है। तो ये पूछा जाएगा, ये जो पाप हो रहे हैं मुख्यमंत्री आवास में, इस पे Arvind kejriwal का क्या कहना है? और चिंताजनक यह है कि जिस पे Arvind kejriwal को कार्रवाई करनी थी, वो उनका जुड़वा भाई बनके अपराध में साथ-साथ घूम रहा है। तो बड़ा निराशा हुई ये देख के कि Arvind kejriwal ने स्पष्ट कर दिया है महिला सम्मान के लिए उनके पास कोई जगह नहीं है, कोई प्रतिबद्धता नहीं है कि वो कार्रवाई करे। और धन्यवाद देना चाहूंगा मीडिया का। मीडिया ने बड़ी ईमानदारी से जज्बा दिखाते हुए सवाल पूछा। उन्होंने कहा कि Swati माल-, Maliwal जी के साथ जो हुआ उस पे आपको क्या कहना है। तो Arvind kejriwal घबरा से गए, हवाइयां उड़ गईं, उनको समझ में नहीं आया मैं क्या कहूं। और संजय सिंह ने तुरंत माइक अपनी तरफ लिया और अनर्गल इधर-उधर की बातें करने लगे। लेकिन एक बार एक शब्द यह नहीं निकला कि Swati Maliwal जी को न्याय होगा, त्वरित कार्रवाई होगी, ऐसा पीए सस्पेंड होगा, कंप्लेंट aam aadmi party की तरफ से जाएगी, एफआईआर होगी और पुलिस तो अपनी कार्रवाई करेगी। लेकिन सवाल यह उठता है, क्या Swati Maliwal जी को जबरन दबाव बना के कहीं पे रखा हुआ है? सवाल यह उठता है, क्या इस गुंडागर्दी का जो घर बना हुआ है Arvind kejriwal का, यहां पर Arvind kejriwal के ही इशारे पर उनके पीए ने हाथापाई करी है, गाली गलौज किया। और अगर खंडन हो जाता तो Arvind kejriwal कम से कम यह कह सकते थे कि ऐसा नहीं हुआ है या हुआ है तो कार्रवाई होगी, लेकिन वो भी नहीं हुआ। भ्रष्टाचारी जेल सीएम, बेल सीएम बनता है, 4 जून को फेल सीएम बनेगा, लेकिन डरपोक सीएम। एक तरफ आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी प्रतिबद्ध हैं, महिला सम्मान, महिला सशक्तिकरण, संविधान का संशोधन करके आरक्षण देंगे, महिलाओं को मुख्य धारा में जोड़ेंगे। दूसरी तरफ ये घमंडिया गुट, और घमंडिया गुट क्यों कहता हूं, वहां पे पंचर साइकिल, फटा टायर, अखिलेश यादव बैठे थे, उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा ये इतना जरूरी नहीं है, और भी बहुत जरूरी बातें हैं करने के लिए। महिला सम्मान जरूरी नहीं है क्योंकि लड़के हैं, लड़कों से गलती हो जाती है, महिला सम्मान की चिंता इन्हें है नहीं। और ये जो जहरीली सोच है, इसीलिए मैंने आपसे कहा भ्रष्टाचार की बोतल में महिला सम्मान का दम घोट के शराब परोस रहे थे, और दोनों नेताओं ने एक शब्द नहीं कहा कि Swati Maliwal जी को न्याय मिलेगा, त्वरित कार्रवाई होगी, हम शर्मिंदा हैं, हम माफी मांगते हैं हर महिला से। ये किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए। और एक स्वस्थ परंपरा को आगे बढ़ाया है तो भारतीय जनता पार्टी ने बढ़ाया है। वो विपक्षी पार्टी की नेत्री जरूर है, लेकिन उनका भी सम्मान है और उनको न्याय मिले इसकी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी लड़ रही है। ये एक बहुत बड़ा संदेश है पूरे देश को, दिल्ली को, उत्तर प्रदेश को, कि जब महिला सम्मान की बात आएगी तो दलगत राजनीति से ऊपर उठकर अगर कोई पार्टी खड़ी रहेगी तो वो भारतीय जनता पार्टी है। और मीडिया ने दिखाया, पुलिस जनरल डायरी होती है, जब ये कॉल बताया जा रहा है Swati Maliwal जी के मोबाइल से ही किया गया, तो ये नोट किया जाता है, ये विधिक प्रक्रिया है। उसमें एक लाइन बड़ी आवश्यक है आपके संज्ञान में लाने के लिए। लिखा है, लेडी कॉलर बोल रही है कि मैं अभी सीएम के घर पर हूं, उन्होंने अपने पीए bibhav kumar से मुझे बुरी तरह पिटवाया है। नोट किया जाए, उन्होंने, उन्होंने Arvind kejriwal, क्योंकि पीए तो उन्हीं के हैं, बात तो उन्हीं की सुनेंगे, और कोई तो उन्हें निर्देश दे नहीं सकता है। तो ये जो उन्होंने आया, मतलब Arvind kejriwal ऐसा प्रतीत होता है ये अपने पीए को कहते हैं कि एक नेत्री को जो सांसद हैं और उन्हीं की पार्टी से हैं, उनको पीटो, गाली दो। क्या इस बात का खंडन एक मुख्यमंत्री को, जिसने संविधान की शपथ ली है कि नारी सम्मान के लिए खड़ा रहेगा, एक शब्द नहीं बोलना चाहिए था? ये पीड़ा देता है, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। और लोकतंत्र में महापर्व चल रहा है, जब वोट की चोट लगती है ना, तो ऐसा ना हो Arvind kejriwal रिटायर रिटायर छोड़िए, रिटायर तो आप होंगे ही, कहीं पॉलिटिकली एक्सपायर भी ना हो जाएं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है और मैं यही कह के अंत करूंगा, कौन सी पार्टी से है ये महत्व नहीं रखता है, महत्व रखता है कि उनको न्याय मिलना चाहिए। Arvind kejriwal के मुंह में जो दही जमी है उसको हटाकर इस पे वक्तव्य देना चाहिए। और अगर आप डरपोक सीएम हैं और एक शब्द नहीं बोल सकते हैं तो आपको इस्तीफा।